नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी का खास कार्यक्रम वीकेंड चर्चा, जिसमें हम लगातार ऐसे मुद्दे उठाएंगे जिनका सीधा सरोकार आम जनता से है और होना भी चाहिए, क्योंकि जनता ही जनार्दन होती है। और अगर जनता के मुद्दे ही पीछे रह जाएंगे तो किसी चुनाव का, किसी सरकार का, किसी लोकतंत्र का कोई अस्तित्व वाली बात ही नहीं होनी चाहिए। अगर आज हम मुद्दे की बात करें तो आज हमारा मुद्दा है वो है महंगाई। मैं आपको बता दूं, यह वही मुद्दा है जिसमें कमी ना कर पाने के कारण 2014 में मनमोहन सिंह की कांग्रेस सरकार जो थी वो गिर गई थी, क्योंकि उन्होंने महंगाई को काबू नहीं कर पाया था। पर स्थिति भी अब भी वही है, महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। चाहे केंद्र सरकार की बात करें, चाहे राज्य सरकारों की बात करें, महंगाई पर कहीं भी लगाम लगती नजर नहीं आ रही है। सरकार आंकड़े बताती है कि महंगाई दर इतनी है, थोक महंगाई दर इतनी है, पर अगर हम जनता की बात करें तो जनता को कहीं भी राहत नहीं मिल रही है। और मिल क्यों नहीं रही है, उसके भी कारण है, क्योंकि जो नीतियां होती हैं, जो व्यवस्थाएं होती हैं, उन पर लगाम नहीं लग पा रही है, उनकी समीक्षा नहीं हो रही है। और समीक्षा हो भी क्यों, क्योंकि पार्टियां चुनाव में व्यस्त हैं, चाहे सत्ता पक्ष की बात करें और चाहे विपक्ष की बात करें। सत्ता पक्ष अपनी रैलियां कर रही है, विपक्ष अपनी रैलियां कर रहा है। समर्थन दिखाया जा रहा है, जनता से सम्मान बनाया जा रहा है, पर जनता के मुद्दों की बात कहाँ है, वो अब तक गायब ही है। और आज इसी मुद्दे को हम उठा रहे हैं हमारे कार्यक्रम में वीकेंड चर्चा में, जिसमें महंगाई पर आज हम बात करेंगे, जो कि महत्वपूर्ण मुद्दा है, जिसका सीधा सरोकार आम जनता के स्वास्थ्य से भी है, सरोकार आम जनता के स्वास्थ्य से भी है, आर्थिक समस्याओं से भी है, रोजी रोटी से भी है, उनकी भुखमरी से भी है, कुपोषण से भी है। ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है जिससे महंगाई का सामना ना होता हो या उसका सीधा सीधा असर ना पड़ता हो। आज महंगाई पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है भारतीय जनता पार्टी से देशबंधु दीक्षित जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी का पक्ष रखेंगे, और दूसरी तरफ हमारे साथ मौजूद है मीसम जैदी, जो कि समाजवादी पार्टी से महंगाई पर पक्ष रखेंगे। आप दोनों का स्वागत है। दोस्तों, अगर महंगाई की बात करें तो महंगाई, आपने बताया कि महंगाई वो चीज है जिसका सीधा सरोकार होता है आम जनता से। अब आम जनता महंगाई से क्यों राहत नहीं मिल पा रही है? गवर्नमेंट प्रयास करती है। अभी मैं आपको हाल में बता दूं कि योगी सरकार ने आदेश दिया था कि जमाखोरी पर लगाम लगाई जाए। वो जमाखोरी आज तक क्यों कम नहीं हुई, क्यों कम नहीं हो पा रही है, वो जो नीतियां क्यों नहीं की गई है, समीक्षा क्यों नहीं की गई है, इसका जवाब अगर हम लेंगे तो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता से लेंगे। देशबंधु दीक्षित जी, बताइए कि जो सरकार आदेश करती है उसका पालन क्यों नहीं होता है और लगाम क्यों नहीं रखती है। आज टमाटर सौ रुपए किलो, अस्सी रुपए किलो बिक रहा है, दाल महंगी बिक रही है, तेल महंगा बिक रहा है, उसके नीचे सरकार क्यों कोई काम नहीं कर रही है, क्या प्रयास कर रही है? अगर सरकार आदेश दे रही है तो उसका अनुपालन क्यों नहीं हो रहा है, समीक्षा क्यों नहीं हो रही है, उस पर लगाम क्यों नहीं लगाई जा रही है? इसका जवाब चाहेंगे आपसे।
नितिन जी, मैं आप ही की बात से शुरू करूं। आपने मुद्दा उठाया महंगाई का। महंगाई एक ऐसा विषय है जिससे आम जनमानस, इस बात से मैं आपकी सौ प्रतिशत सहमत हूं कि उसका सीधा या अप्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष प्रभाव जनता पर पड़ता है। अब मैं बात करता हूं, आज ही आप बात करेंगे हमारा विदेशी खजाना जो है, आज ही आप देखे होंगे लगभग 640 खरब हो गया है। और दूसरी तरफ हमारे श्रद्धेय यशस्वी प्रधानमंत्री ने घोषणा की, सोचिए जो पैसा मार्च में वित्तीय सोलहवें वित्तीय आयोग के द्वारा मार्च में मिलना था, उसका अंश जो है वन तीसरा भाग लगभग सत्रह हजार पचासी दशमलव तीन चार करोड़ रुपया आज ही हमारे प्रदेश सरकार को आवंटित हो चुका है। और हमारे भंडारण केंद्र, जहां हमारे श्रद्धेय योगी जी सफलतापूर्वक केंद्रीय दोनों डबल इंजन की सरकार महंगाई पे दिन प्रतिदिन, आपने देखा होगा जो खुदरा महंगाई दर कोरोना काल की विभीषिका में 10% थी, आज वह घटते घटते 5.34% आ गई है। उसके लिए हमारी सरकार निरंतर प्रयास कर रही है। बात आपकी कहना चाहूंगा, आपने टमाटर और प्याज पे हमारे भंडारण केंद्र खोल दिए गए हैं। आज से कुछ सप्ताह पहले यह समस्या जब हमारे मुख्यमंत्री के समक्ष आई तो समीक्षा बैठक में उन्होंने सभी जिलाधिकारियों को यह सख्त निकाल किया कि जमाखोरी और भ्रष्टाचार से जीरो टॉलरेंस नीति पे हमारी सरकार प्रथम दिन से थी और आज भी है, और हमारे रास्ते खोल दिए गए हैं और आप देख रहे होंगे धीरे धीरे दाम कम हो रहे हैं।
ये दीक्षित जी, मैं आपको रोकना चाहूंगा, दीक्षित जी मैं आपको रोकना चाहूंगा कि जब महंगाई दर होती है, रेट बढ़ जाते हैं और महीनों रेट चलते हैं, उसके बाद सरकार एक्शन क्यों लेती है? तत्काल एक्शन क्यों नहीं ले जाते हैं? जब जनता महीने दो महीना उस समस्याओं से पीड़ित हो जाती है, अस्सी रुपए किलो सौ रुपए किलो टमाटर ले लेती है, उसके बाद जब कहीं उन सरकार की नींद खुलती है तब क्यों आदेश करते हैं, तब जिलाधिकारी क्यों बोलते हैं, तब नीतियां क्यों बनाते हैं? पहले नीति क्यों नहीं बनाई जाती कि भाई रेट काबिज रहे? मैं आपको अगर रेट की बात करूं तो मैं आप, आपने कोरोना की बात करी, मैं आपको बता दूं जब पिछली बार कोरोना की लहर आई थी, कोरोना महामारी चल रही थी, लॉकडाउन चल रहा था, तो सरकार द्वारा हर चीज खाद्य वस्तुओं के रेट निर्धारित किए गए थे और हर दुकान पर वह रेट लगाए गए थे। जबकि पिछली लहर में मोर्टेलिटी रेट यानी कि मृत्यु दर थी वो बहुत कम थी। इस बार मृत्यु दर कहीं ज़्यादा थी, लोग बहुत भी मरे, बहुत मौतें हुई, पर उसके बावजूद भी कहीं भी दुकानों पर रेट लिस्ट क्यों नहीं लगाई गई? नींबू भी खूब महंगा बिका, कीवी भी बहुत महंगी बिकी, खट्टे फल दबे से ज़्यादा महंगे बिके, सब्जियां महंगी बेची गई। तो जो पिछली व्यवस्था हमने की गई थी, जब महामारी उतनी वैश्विक स्तर पर नहीं थी, उतनी यानी खतरनाक स्तर पर नहीं थी, तब इस बार जब महामारी बहुत खतरनाक स्तर पर थी, मोर्टेलिटी रेट सबसे ज़्यादा था, उस समय ये व्यवस्था क्यों नहीं की गई? सरकार कहाँ गई थी? सरकार ने उस समय ये आदेश जिलाधिकारियों को क्यों नहीं दिए गए? ये मैं जवाब चाहता हूं आपसे।
जैसा कि आपने कहा और मुद्दा उठाया वैश्विक महामारी, देखिए ये महामारी कोई बता कर नहीं आती है। वैश्विक महामारी के दौरान भी, भी ये हमारी सरकार का संकल्प था। आपने देखा करोड़ों की संख्या में प्रवासी जो हमारे मजदूर भाई थे वो आए। तत्काल इस चीज को हमारे मुख्यमंत्री ने संज्ञान में लिया और सबके लिए आपने देखा जो जिस टाइप का है इसके लिए योजना लगाई हो और जैसा भी किया उन्होंने उनके लिए रोजगार की व्यवस्था की, चाहे वो मनरेगा हो, चाहे हमारी आप देखिए उसके लिए ओडीओपी आपने देखा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट हो। महंगाई अछूती नहीं, इस बात से मैं इनकार नहीं कर सकता।
दीक्षित जी, मैं आपको यहाँ पर इंटरप्ट करूंगा, मैं यहाँ रोकना चाहूंगा। मैं यहाँ पर बात ये कर रहा हूँ कि जो लिस्ट पिछली बार जारी की गई थी, सब दुकानों पर लगाई गई थी, वो इस बार क्यों नहीं लगाई गई? यहाँ पर सरकार ने क्यों ध्यान नहीं दिया? जिलाधिकारी को निर्देश क्यों नहीं दिए गए? लगातार महंगाई बढ़ती रही, आने सोने दाम पर फल बेचे गए, इस पर व्यवस्था क्यों नहीं गई, मैं जानना चाहूंगा।
नितिन जी देखिए, इसमें कुछ तकनीकी पहलू है, उसमें हम जाएंगे तो बहुत विश्लेषण लंबा हो जाएगा। देखिए कोई भी महंगाई दर जो होती है वो मुक्त बाजार व्यवस्था के अंतर्गत आती है। आप जानते हैं डिमांड एंड सप्लाई की चेन होती है। जब डिमांड और सप्लाई की चेन टूटती है या कमजोर पड़ जाती है तो बाजार में अचानक महंगाई दर बढ़ जाती है, यह किसी के कंट्रोल में नहीं है। यह आप जानते हैं मुक्त बाजार व्यवस्था है। कोरोना काल में आप जानते हैं जब सारा हमारा देश पूरा, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे प्रदेश सरकार का एक एक भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता लोगों के जीवन बचाने के रक्षक रहा, तो आप जाने रहे सारे कल कारखाने। उसके बाद भी इस भयंकर दूसरी लहर के दौरान भी आपने देखा फैक्ट्रियां चली और हमने डिमांड सप्लाई की चेन को बहुत हद तक कोशिश की और इस पर काबू पाने की कोशिश की। और धीरे धीरे अगर हमें समस्या कहीं रही तो हमने समाधान पे रहा। और ये पिछली हमारी सरकारों की विफलताएं रही कि ये आरोप प्रत्यारोप रहा है, इन्होंने अपने जो है गोदाम को और आप भंडारण केंद्र को सुनिश्चित नहीं किया। हमने इनके भंडारण केंद्र को सही किया, सप्लाई चेन को दुरुस्त किया और जहां आवागमन की सुविधा रही वहां आप देखें कनेक्टिविटी बनाई। आज प्रदेश की सभी गांव जो है आप जिला से देखिए सड़कों मार्ग द्वारा जुड़े हुए हैं और आप देखेंगे धीरे धीरे एक दो दिन सप्ताह में हम इस पर भी अपनी कार्य करके महंगाई को काबू में लाएंगे।
आपने क्या ऐसा काम किया, क्या व्यवस्था बनाई, सप्लाई बनाई, इंडस्ट्री खोले रही, वो उस तीनों पे मैं आपको बधाई देता हूं। पर सबसे बड़ी बात यह है दीक्षित जी कि महंगाई महंगाई को नियंत्रण करने के लिए सरकार ने क्या किया, और हमारा आज का मुद्दा केवल और केवल यही है। हम इसी मुद्दों पर बात करेंगे। स्वास्थ्य सेवाओं में योगी सरकार ने मेहनत की, लगातार उनको सराहना भी मिली, पर यहाँ पर मुद्दा हमारा महंगाई का है और महंगाई पर अब मैं पूछूंगा, मिशन जरी बताएंगे कि क्या स्थिति है महंगाई पर और क्या सरकार की लगाम लगा पाई है।
देखिए, बिल्कुल भी सरकार विफल रही है गौरव जी, हर हाल में हर तरह से, वो चाहे महंगाई का मुद्दा हो या कानून व्यवस्था का मुद्दा हो या कोई भी मुद्दा हो, ये हर तरह से विफल रही है और इनके प्रयास रहते हैं और ये ज़मीन पर नहीं उतरते हैं। अभी जो हमारे लोक बंधु जी ने गिनाया कि डबल इंजन की सरकार है हमारी और हमने इतना आवंटन किया है और इतनी हम क्या कहते हैं खाद्यान्न की सप्लाई कर रहे हैं, रोक लगा रहे हैं, मगर ये धरातल पर उतरता कहीं नज़र नहीं आ रहा है। महंगाई जो की त्यों बनी हुई है और पाँच साल इनके गुजरने वाले हैं। तीन महीने के अंदर अगर ये कुछ करना भी चाहेंगे इधर उधर से तो भी सरकार अच्छी तरह से जानती है कि आम जनमानस के अंदर ये बात क्लियर हो चुकी है, इनसे होना कुछ भी नहीं है। आप देख रहे हैं, जैसे भी आपने जिक्र किया, जो सब्जियां, जो सीजनल फ्रूट्स होते थे या सीजनल वेजिटेबल्स होती थी, और उसमें अभी जिक्र हुआ हमारा आपसे टमाटर से लेकर के चुकंदर से लेकर के, तो सीजनल फल पर और सब्जियों पर इनकी लगाम नहीं है, वो महंगे होते चले जा रहे हैं। ट्रांसपोर्ट इनका इतना महंगा हो गया, डीजल पेट्रोल महंगा होता चला जा रहा है। जब इनका चुनाव नज़दीक आता है तो ये रेट कम करना शुरू कर देते हैं। जनता हर तरह से ये बात जानती है और जाहिर सी बात है कि जब ट्रांसपोर्ट का रेट बढ़ेगा तो बेसिक जहां से लगाम लगाना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को अभी तक ये समझ में ही नहीं आया है पाँच साल के अंदर कि आखिर जो महंगाई है गौरव जी, वो एक दिन में नहीं बढ़ती है, वो धीरे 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 करके बढ़ती है और जहां से बढ़ रही होती है वहां से इनके प्रयास नहीं है। आप देखिए कि एक मैं उदाहरण देना चाहता हूं, अगर आप किसी शादी में जाएं, किसी पार्टी में जाएं और बहुत बड़ी शादी हो और वहां पर उससे आपका ये लेना देना नहीं है कि ये शादी कितने करोड़ रुपए की हो रही है, दहेज में दूल्हा को क्या-क्या दिया गया है। एक नॉर्मल बाराती वो खाने से मतलब रखता है कि उसको खाना अच्छा मिलना चाहिए और ढंग का मिलना चाहिए। अगर आपको भोजन ठीक से नहीं मिला है और अच्छे से आपकी आवभगत नहीं हुई है तो आप बिल्कुल मान लीजिए कि कतई वो शादी एकदम जो है असफल रही है और उसकी किसी भी तरह की प्रशंसा नहीं की जा सकती है। वही हाल एक आम जनमानस का है कि उसने महंगाई के मुद्दे पर आपको वोट दिया और आपकी सरकार आ गई। अब पांच सालों में आप विधवा विलाप करते नजर आ रहे हैं कि ये मुद्दा यहां से बढ़ रहा है और मेरी डबल इंजन की सरकार है और मैं आवंटित कर रहा हूं और वहां से सेना उतारी जा रही है, भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता इसमें लगा हुआ है। इससे आम आदमी, आम जनमानस को गौरव जी कुछ लेना देना नहीं है। आम आदमी जब सुबह घर से निकलता और शाम को आता है और जब उसकी हांडी के अंदर कटोरा खाली पड़ा रहता है तो उसको इससे मतलब नहीं है कि मोदी जी ने क्या किया, योगी जी ने क्या किया। आम आदमी दो वक्त की रोटी चाहता है। अगर ये सरकार वो भी नहीं दे सकती गौरव जी तो हम क्या उम्मीद रखेंगे?
मिश्रा जी, प्याज तो आपके शासनकाल ही महंगी बिकी है,
देखिए, हाँ, ये बात आपने सही कही कि महंगाई के लिए कोई चमत्कार नहीं है, महंगाई के लिए प्रयास किया जाता है और उसी के ही
उस समय आपकी नीतियां क्या रही थी आपको पता है? नहीं, उस समय उस उस समय आपकी नीतियां क्या थी, प्याज को कैसे कंट्रोल किया था आपने?
देखिए, हमारे यहाँ प्याज को कंट्रोल करने के लिए देखिए सबसे पहली चीज़ यह है कि हमारे यहाँ पेट्रोल के दाम उस वक्त आसमान नहीं छू रहे थे और हमने क्या किया था कि जो अड़तिए जो जमाखोर थे उन पर हमने लगाम लगाई और उनके यहाँ छापा मार मार करके उनके पेटियों खदानों को खाली कराया और वहाँ उनके जो भंडारण थे उनको खाली कराया। यहाँ पर क्या है कि जो माफिया हैं जो जमा कर लेते हैं, जमाखोरी वाला का प्रयास है, इनका किसी भी तरह पर उन पर लगाम नहीं लग रही। ये कहते तो हैं कि हम उसके ऊपर प्रयास कर रहे हैं और हम छापेमारी कर रहे हैं, मगर ये कहीं कुछ नहीं कर रहे हैं। आप मंडी परिषद से लेकर लिए बड़े से लेकर के छोटे तक सारा मामला सेट है और उसमें जो है वो जो बड़े लोग हैं वो राम राम जपना पराया माल अपना करके सब अंदर किए हुए हैं। सब मोह माया का कारोबार चल रहा है। सरकार आंखें बंद करके कान में तेल डाले, पांच साल तक ऊँगती रही, अब उनको महंगाई पर ख्याल आ रहा है। जबकि आप देख लीजिए कोई भी सरकार हो सेंट्रल से लेकर के या प्रदेश में, सबसे पहला मुद्दा सरकार का वोट डालने का जो आम आदमी है उसको बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियों से और एंड्रॉयड फोन से और बड़ी बड़ी कंपनी मल्टीनेशनल कंपनियों से उसका लेना देना नहीं होता है। हमारे देश के अंदर सबसे ज्यादा गरीबी, हमारे प्रदेश के अंदर बिलो पॉवर्टी बहुत ज्यादा है। उसमें आदमी का सिर्फ एक मकसद रहता है कि हम उस सरकार को चुनना चाहते हैं जो मेरे घर दो वक्त की रोटी दे सके और सामान को सस्ता करे। ये कहने जाने के लिए वो वोट डालता है।
मिशन जी, जसवंत जी, जी क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं अपने समाजवादी मित्र को पहले बता दूं, इन्होंने एक उदाहरण दिया था शादी विवाह में, तो आप जानते हैं इनकी सरकार का जो सारा शादी विवाह का कार्यक्रम और बर्थडे का कार्यक्रम केवल सफाई महोत्सव में होता था। लोक सेवा आयोग को इन्होंने भ्रष्टाचार की बातें की, इन्होंने अड्डा बना रखा था। आपने देखा होगा माननीय उच्च न्यायालय को इनके लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को बर्खास्त करना पड़ा और हर जगह थानों में गुंडे अराजकता की माहौल थी। अब ये बात करते हैं सिस्टम और महंगाई की। आ, आ, अपनी विफलताओं को छुपाने का सबसे अच्छा तरीका तार्किक होता है कि विपक्ष पे आरोप लगा दो। आप बताइए, इनकी सरकार थी यूपी की, उत्तर प्रदेश की, हमारी जनता जनार्दन बेवकूफ नहीं। अगर अखिलेश जी ने, माननीय अखिलेश जी ने इतने अच्छे कार्य किए होते तो उनको सत्ता से बेदखल करने हुए। और इन्होंने बात की भंडारण की, आज यूपी के अस्पताल जो हैं, कितनी चीनी मिल इनके राज्य में बंद हुई। गायत्री प्रजापति आज भी अब देखिए आजीवन कारावास घूम रहे हैं।
यहाँ यहाँ मुद्दा गायत्री प्रजापति का नहीं है, यहाँ मुद्दा महंगाई का है।
देखिए, महंगाई का कहीं ना कहीं असर आप नितिन जी मानेंगे भ्रष्टाचार से जरूर होता है। अगर भ्रष्टाचार की गोद में बैठी सरकार होगी तो महंगाई नहीं बढ़े।
तो आप तो बोलते हैं, आप तो बोलते हैं जीरो टॉलरेंस है।
और रही बात रही बात मेरे समाजवादी मित्र ने कहा पेट्रोल का जो दाम होता है, डीजल का दाम होता है, हमारी केंद्र सरकार है, देखिए सैफई में महोत्सव नहीं मना रही है, निरंतर प्रयत्न करती है। आप भी जानते हैं महंगाई दर एक ऐसी चीज होती है जिस पे विश्व की बाजार व्यवस्था भी टिकी रहती है, लेकिन उसके लिए भी हमने डीजल पेट्रोल का विकल्प चुना।
नहीं, महंगाई दर तो कम है यहाँ पर।
कचरे से अब आज हम गाड़ियां बना रहे हैं। आप देख रहे होंगे आज ही जो है हमारे नितिन गडकरी जी ने कि, कि हम बारह रुपए हमने डीजल के दाम कम किए,
अक्टूबर में 24 बार पेट्रोल डीजल के रेट बढ़े हैं। अक्टूबर अक्टूबर में 24 बार डीजल पेट्रोल के रेट बढ़े हैं दीक्षित जी।
चौबीस बार डीजल के रहे, हमने बारह रुपए अभी देखिए एक मुश्त कम किया। और ये भी देखिए कलेक्शन सुनिए, और कलेक्शन के बाद देखिए जीएसटी का जो भी संग्रह हुआ इनके कार्य में आज तक कभी नहीं पता चला।
चुनाव हारने के बाद, उपचुनाव हारने के बाद।
आंकड़ों पे मैं बात करता हूं, देखिए तथ्यात्मक बात की जाए, आंकड़ों पे आज जीएसटी में आपने देखा होगा पिछले साल ही, पिछले मंथ ही एक लाख पच्चीस हजार करोड़ रुपया जो है टैक्स कलेक्शन हुआ, और जो मार्च का पैसा था वो छह महीने पहले आ गया। मैं आंकड़ों, नीति आयोग ने आज भी बताया भ्रष्टाचारियों पे कोई नहीं, ये हमारे मुख्यमंत्री का यशस्वी है, किसी जीरो परसेंट टॉलरेंस नहीं है।
नीति आयोग की रिपोर्ट आज भी आई है। नीति नीति आयोग
और रही बात टमाटर और प्याज की दाम, तो आप जानते हैं बाजार व्यवस्था में अगर भ्रष्टाचार है तो कोई भ्रष्टाचारी भक्षा नहीं जाएगा।
नीति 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 मैं मैं आपको इंटरप्ट करूंगा।
और
नीति आयोग की रिपोर्ट आई है, उसमें जो देश के जो पांच बड़े राज्य हैं जहां पर गरीबी सबसे ज्यादा है, उनमें उत्तर प्रदेश तीसरे नंबर पर है। सैंतीस दशमलव सात नौ परसेंट आबादी गरीब है। क्या कहना चाहेंगे?
नितिन जी, नितिन जी,
पांच राज्य हैं, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और मेघालय। इन पांच राज्यों में से चार राज्यों में बीजेपी की समर्थन सरकार है या बीजेपी की सरकार है? क्या कहना चाहेंगे?
नितिन जी, मैं आपकी बात कहूं, आपने जो आंकड़े दिए उसके परिपक्ष में मैं आपको बताऊं, ये इन्हीं के घोटालों की सरकार है। इससे पहले केंद्र में जो सरकार थी जहां ये दो युवाओं का साथ था, आप अगर मैं अगर गिनाना शुरू करूंगा तो शायद कम कम पड़ जाएगा। चाहे यूरिया घोटाला हो, चाहे कोयला घोटाला हो, चाहे टू जी थ्री जी घोटाला हो, चाहे कॉमनवेल्थ घोटाला हो, चाहे चाहे जीजा जी का जो है जमीन घोटाला हो, और, और सुनिए, जिस सरकार में ये उस, उसी सरकार में इनके जो है सहयोगी दल थे।
हमारे मित्र को यहां केंद्र की बात नहीं चल रही है,
और आप बताएं, अभी पिछली सरकार में आपने देखा होगा इनको मुंह की खानी दो युवाओं की सरकार। यूपी की जनता बहुत समझदार है, और जो आपने कहा इनके ही कारनामों का फल है। आज आपने देखा हम प्रयत्नशील कर रहे हैं। महंगाई एक ऐसा मुद्दा है जो आता है परिलक्षित होता है, लेकिन आपने देखा सारी बंद चीनी मिले, जो चाहे सपा की सरकार हो चाहे उससे पहले बसपा की सरकार हो, इन्होंने इतनी चीनी मिलें बंद कर दी। उस चीनी मिल के लिए इन्होंने क्या किया, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री ने उन चीनी मिलों को, अस्पताल की आप बात करते हैं, अस्पतालों का अस्पतालों का ये हाल था कि गाय भैंसे चली जाती
शुरू कराया, अच्छा किया, बहुत बढ़िया किया। आप मीसम जरी जवाब दीजिए। इंटरप्ट कर रहा हूं आपको
देखिए
थी, सारा कार्यक्रम जो है
दीक्षित जी, आपको इंटरप्ट कर रहा हूं। मीसम
गौरव जी, ये
सैफई में होता था।
मीसम जरी से जवाब ले लें।
ये ये सिर्फ आरोप प्रत्यारोप करना जानते हैं। महंगाई की बात हो रही है, दो युवाओं की सरकार की बात शुरू कर दी, घोटाले की बात शुरू कर दी, कानून व्यवस्था की बात शुरू कर दी, उल्टे इन्होंने हम पर आरोप शुरू कर दिए, क्योंकि ये चाहते हैं डाइवर्जन दिमाग, जनता के दिमाग को डाइवर्ट करना, ताकि जनता इनके मुद्दों से भटक जाए। और अब ये घोटाले की बात कर रहे हैं, बड़े अच्छी बात है गौरव जी कि अभी अभी पीपीई का कितना बड़ा घोटाला इनका कोरोना में हुआ, जिनको ये आपदा को अवसर में बदल रहे थे, इनके नेताओं ने, इनके नौकरशाहों ने उतना बड़ा घोटाला किया।
हम घोटालों घोटाले आपके कार्यकाल में भी हुए हैं, वो वो ना बताइए, घोटाला पे बात नहीं कर रहा हूं मैं, महंगाई पे बात करने बैठा हूं, महंगाई बताइए।
शरिया इनके घोटाले नहीं, अभी इनके घोटाले की मैं बात कर रहा हूं, तो ये घोटाले की अगर बात कर रहे हैं तो आप ये बताइए कि आप ही नहीं महंगाई की चर्चा शुरू करिए। इनका महंगाई से देखिए, भारतीय जनता पार्टी तो बीजेपी जो है वो महंगाई को मुद्दा मानती नहीं है, क्योंकि जब आप महंगाई की बात करेंगे तो ये कानून व्यवस्था पर ले जाएंगे, और जब इनकी कान, लचर कानून व्यवस्था की बात की जाएगी तो ये देश प्रेम की तरफ लेके जाएंगे, राष्ट्रभक्ति की तरफ लेके जाएंगे, और जब आप वहां चले जाएंगे तो आप फिर ये पलट करके वापस आ जाएंगे कि आप देशद्रोही हैं और ये सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर जाएंगे। सिवाय इन्होंने पांच सालों में इसके अलावा कुछ किया ही नहीं है। जात पात की बात करेंगे, हिंदू मुस्लिम की बात करेंगे, जो मेन मुद्दा है, जो एक टमाटर हर जाति का आदमी, हर मजहब का आदमी अपने घर में उतने ही रुपए में लेके जाता है। पेट्रोल का जो लीटर जो दाम चल रहा है वन लीटर पर, जो दाम एक मुस्लिम लेगा वो सिख भी लेगा, वो हिंदू भी लेगा, वो ईसाई भी लेगा, हर आदमी वो खरीदेगा। देश के अंदर आदमी बांट नहीं सकता है और यह हमेशा बांटने की राजनीति करते चले आए हैं। मुद्दा है यहाँ पर महंगाई का, जिन्होंने नारा देकर के ये अपने मैनिफेस्टो का जिक्र नहीं करते। अगर आप इनसे मैनिफेस्टो की बात करें तो ये बात अपनी नहीं करेंगे, महंगाई की बात पर ये चर्चा करेंगे नहीं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ये बात करते हैं। लगातार उत्तर प्रदेश के अंदर अपराध होता चला जा रहा है और महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है, और इन्हीं की ही पुलिस जो है, अगर कानून व्यवस्था की बात करिए तो होटल के अंदर घुस करके व्यापारियों से धन उगाही का काम कर रही है। आखिर ये धन उगाही किसके भरोसे की जा रही है, किसको पहुंचाई जा रही है?
धनोगाही पे बात नहीं करेंगे, मुद्दे मुद्दे पे आ गए महंगाई की।
और रही बात, अब अब मैं उसी पर आ रहा हूं। अगर रही बात महंगाई की, तो आप ये बताइए कि आज की डेट में जो महंगाई है वो आसमान छू रही है। जितने आंकड़े हमारे लोक बंधु जी ने यहाँ पर इस वक्त बताए हैं, देशबंधु जी ने, आप ये बताइए कि उन आंकड़ों से अगर गरीब का पेट भर जाता है तो मैं चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी से अच्छा आंकड़ों में कोई पार्टी है ही नहीं। मगर गरीब को इससे मतलब नहीं है। गरीब ने आपको यहाँ पर बिठाया है, उसको चाहिए है दस रुपए किलो टमाटर, उसको चाहिए है दस रुपए किलो प्याज।
यहां जवाब देशबंधु जी से लेंगे,
आप वो अगर नहीं कर सकते हैं तो आप ये बताइए कि प्रदेश में आपको बैठने का क्या अधिकार है? आप किस वजह से यहां पर बैठे हुए हैं?
देशबंधु जी जवाब दीजिए, क्या कहना चाहेंगे?
आप अभी बताइए, हमने क्या किया? हमने किया, हमसे कुछ कमियां रह गई तभी सरकार ने आपको चुन करके लेकर किया है। और ये सत्ता है, ये परिवर्तनीय है, ये किसी की नहीं है। जो अच्छा काम करेगा वो आएगा, और अच्छी बात है, इससे कंपटीशन रहेगा। मगर अहंकार हो जाना और हमेशा सदा आपको बन करके राजशाह बन के बादशाह बन के बैठे रहना उत्तर प्रदेश के अंदर, तो बादशाही ये उत्तर प्रदेश की जनता ने अच्छे अच्छों की नहीं देखी तो आपकी भी नहीं देखेगी। आने वाले समय में जनता आपका मुंह तोड़ जवाब देगी। आप महंगाई के मुद्दे पर बात करिए कि आपको कैसे जनता का जो निवाला छीना गया है पांच सालों में, उसको कैसे उस निवाले तक पहुंचाना है, और वो अब आप नहीं पहुंचा सकते क्योंकि समय आपका खत्म हो चुका है। और
दीजिए जवाब दीजिए।
जयदी जी, मैं इन्हीं की बात से कह दूंगा, इन्होंने बात की सैफई महोत्सव मनाने से महंगाई नहीं, महंगाई एक टेक्निकल पहलू है। मैंने कहा इस मुद्दे पे विस्तृत चर्चा कर सकता हूं, मैं मानता हूं महंगाई होगी, लेकिन उसके उपाय भी हैं। समस्या है तो समाधान है। हमारी सरकारों ने, आपने देखा होगा जब से सात साल हुए हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने देश की क्षमता संभाली और 2017 में जब से पहले आए इनके काले कारनामों को ही हमने उजागर किया और इनके जो थाने जो थे, गुंडागर्दी थी, उससे महंगाई कंट्रोल नहीं होती। हमारे मित्र जो है व्यर्थ की बातें करते हैं। महंगाई का एक वसूल होता है, तकनीकी पहलू होता है। कभी सैफई महोत्सव की ये बात करते हैं, कभी शादी विवाह करते हैं, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी, मैं जानकारी के लिए पढ़ा करें, थोड़ा अध्ययन अध्यापन करें। बेटी बचाओ बेटी बनाओ का 2015-16 के आंकड़े देख लीजिए, नौ सौ पंचानवे लड़कियां थी 1000 पुरुषों पे। मैं तथ्यों की बात कर रहा हूं, आप नितिन जी समझदार हैं, गूगल पे सर्च करते हैं। आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हमारे प्रधानमंत्री की योजना का असर है कि आज एक हजार वन जीरो सेवन फाइव लड़कियां हैं, एक हजार मृत्यु दर के आप उसके बात करते हैं। स्किल एक एक डिस्ट्रिक्ट में, चाहे वो ये सबका साथ सबका विश्वास और सबके बात की बात है। हम किसी जाति धर्म की बात नहीं करते, किसी मजहब की बात नहीं करता हूं, मैं आपकी बात करता हूं, मेरी बात को पूरे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, छोटे से छोटा, आपने कहा अभी आंकड़े दिए कि गरीब, छोटे से छोटा बीमारू, जिस राज्य को इन्होंने बीमारू राज्य किया था, आज आपने देखा होगा सर्वेक्षण में उत्तर प्रदेश को, चाहे स्वच्छता नीति आयोग की, नीति आयोग ने जो रिपोर्ट की, उन्होंने देखिए नीति आयोग भी अपना काम करता है, इन्होंने कभी बात नहीं की समाधान पे।
सबका साथ सबका विकास। मैं आपकी स्वास्थ्य नीति आयोग की रिपोर्ट है, मेरी रिपोर्ट नहीं है। नीति आयोग की रिपोर्ट है, मेरी रिपोर्ट नहीं है।
आपको भी नितिन जी मालूम होगा, अगर हम इसमें इस, इसकी सारगर्भित चर्चा पे जाएं, मेथनॉल एथेनॉल का यूज किया जा सकता है, डीजल पेट्रोल के दाम हमारी सरकार नहीं तय करती न प्रदेश की।
गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी,
आप जानते हैं यह यह वैश्विक यह यह कार्य यह रेट विश्व के अर्थव्यवस्था पे, लेकिन हम उसके सब्स्टिट्यूट पे बात कर रहे हैं।
बैट कम कर सकते हैं साहब, बैट कम कर सकते हैं।
ये बात करते हैं गुंडा राज की, ये बात करते हैं भ्रष्टाचार की।
छब्बीस दशमलव जीरो नौ है थोक महंगाई दर फ्यूल की।
भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार में भ्रष्टाचार में साढ़े चार, मैंने नितिन जी आपकी बात को मैं कह रहा हूं, आप मेरी बात को 30 सेकंड लीजिए।
गौरव जी सर, गौरव जी
आपने कहा फ्यूल का रेट, हम तो उस विकल्प को समाप्त ही करना चाहते हैं, सबसे सस्ता। आप देखते हैं हमारा भारत 130 करोड़ का है, कचरे से किसी ने कभी सोचा था?
कब होगा, कब होगा, कब होगा?
हम कचरे से गाड़ियों को चलाने के लिए व्यवस्था कर रहे हैं। इनकी खराब गाड़ियां जो है, थानों में जो MY समीकरण चलता था, थाने जहां लूटपाट का अड्डा हुआ करते थे, आज हमने क्या कहा कि 15 साल में जो प्रदूषण की गाड़ियां होंगी उसको बाहर कर देंगे।
मैं यहाँ कानून पर बैठ नहीं बैठ कर रहा हूँ डीसी जी, किसी और दिन कानून पर व्यवस्था पर बात कर ली जाएगी, सब रिपोर्टें निकाली जाएंगी।
महंगाई को कंट्रोल करना चरणबद्ध एक तरीका होता है।
अभी अभी मैं इस मुद्दे पे मीसम जी जवाब देंगे, बताइए।
देखिए, ऐसा है जो अभी देशबंधु जी ने कहा कि समाप्त करना चाहते हैं, तो ये बेशक समाप्त करना चाहते हैं। ये किसानों के मुद्दे को नहीं, किसानों को समाप्त करना चाहते हैं। ये गरीबी को नहीं, गरीबों को समाप्त करना चाहते हैं। इनका बस चले तो ये गरीबों को मिटा दें, किसानों को मिटा दें। अभी किसानों ने एक आवाज़ उठाई थी, अपनी आ, क्या कहते हैं, एक मांग रखी थी, आपको याद होगा, जिस पर प्रधानमंत्री जी ने भी उसको वापस ले लिया है ना। तो वो जब उस वक्त मांग रखी गई थी और वो विरोध कर रहे थे, तो उस वक्त उनकी बातों को ये कह के नकारा जा रहा था कि ये आंदोलनजीवी हैं, परजीवी हैं, खालिस्तानी हैं।
मुद्दे पे आइए समझिए, मुद्दे पे आइए,
और अंत में मैं मुद्दे पे आने के लिए बताना चाह रहा हूं आपको, तो उनकी मांगों को वापस ले लिया गया और अब वो किसान हो गए।
मुद्दे पे आइए।
अगर कल को यही गरीब, मैं उसी मुद्दे पे आ रहा हूं, कल को यही गरीब अगर गरीब आंदोलन ले करके अगर ये सड़कों पर आ गए महंगाई के विरोध में, तो आपको पता है नितिन जी, आपको मैं, मैं हम लोग तो हमेशा से लड़ाई लड़ते चले आ रहे हैं और और लड़ाई देखिए रैलियां रै, रैलियां करने का कार रै, रैलियां करने का हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का मकसद ही यही है कि जनता को जाकर के जागरूक करना।
आप विपक्ष में आप क्यों नहीं आते? अब अब रैलियां करके, अब रैलियां करके जनता संबोधित कर रहे हैं, विपक्ष में नहीं बैठे हैं, विपक्ष में बैठे हैं तो जनता के मुद्दे कौन उठाएगा? ये बताइए, महंगाई परिवर्तन यात्रा, महंगाई कम करने की यात्रा कब निकाली जाएगी?
वो सब निकाली जाएगी और निकाली जा रही है। और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अपने संबोधन में ये बात कहे भी रहे हैं, नहीं चुनाव के समय की बात नहीं, हम लोग तो बहुत पहले से आंदोलन करते आ रहे हैं, लाठियां खाते आ रहे हैं, जेल जाते आ रहे हैं, मुकदमे लिखवाते आ रहे हैं।
चुनाव के समय।
और यही कहा ही जाता था कि विपक्ष काम नहीं करने देता। जब शुरू में हमने अपनी आवाज़ उठाई कि सरकार, तो ये कहा गया कि विपक्ष काम नहीं करना चाहता।
आप आज कोरोना में विपक्ष कहाँ गया था?
कोरोना में लगातार हम लोग कोरोना में काम कर, कोरोना में हम लोगों के ऊपर मुकद, कोरोना में गौरव जी मुकदमे हम लोगों पर ये बताते हैं और बिल, बिल्कुल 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 हम सरकार से कंधे से, तो आप देखिए ना, कंधे से कंधा मिला करके चल रहे थे हम लोग, और हमारे राज्य अध्यक्ष पर मुकदमे लिखे जा रहे थे, हम लोगों पर मुकदमे लिखे जा रहे थे कि ये लोग काम नहीं करने दे रहे हैं, ये भड़का रहे हैं।
कोरोना में विपक्ष कहाँ गया था? सरकार अकेले लड़ रही थी व्यवस्थाओं से, जनता आपकी भी है, जनता आपकी भी है, आपको भी कोरोना में आना चाहिए था सरकार के साथ। सरकार अकेले लड़ रही थी व्यवस्थाओं के लिए, वैश्विक महामारी थी इस समय।
आप देखिए जब कोरोना से लोग मारे जा रहे थे तो क्या उस वक्त योगी जी ने बयान नहीं दिया था कि इसमें राजनीति नहीं करना चाहिए, सबको साथ देना चाहिए? तो जब हम मदद करने के लिए खड़े होते हैं तो कहा जाता है कि राजनीति कर रहे हैं, और जब हम खामोश हो जाते हैं तो कहा जाता है देखिए विपक्ष सो रहा है। तो या तो आप एक बात करिए, या तो ये मत कहिए कि राजनीति कर रहे हैं, और या ये बात मत कहिए कि विपक्ष सो रहा है। भाई हम जनता तक आज विपक्ष में, हम पावर में नहीं है, हम बात अपनी कैसे पहुंचाएंगे? हमारे पास तो सीमित साधन है गौरव जी, हम अपने सीमित आय सीमित साधन से ही मदद कर सकते हैं, मगर सरकार के पास जो मिशनरी है उसके पास तो बहुत से सोर्स है, बहुत से संसाधन है, वो क्यों नहीं मदद कर रहा है? जब आप एक छोटी सी बात, अब आप फिर वही कहेंगे मुद्दे की, मुद्दे से रिलेटेड मैं बात कर रहा हूं, जब सरकार एक डेंगू और जीका वायरस पर लगाम नहीं लगा पाई तो कोरोना वायरस की बात कहां से ये करने के लिए चले आते हैं।
महंगाई
और रही बात महंगाई की, देखिए महंगाई का मुद्दा सदियों से देश में चला आया है, ऊंच नीच होती रही है, सरकारें प्रयास करती रही है, मगर भारतीय जनता मगर हम हमारी सरकार ने भी बिल्कुल प्रयास किया और प्रयास है, और हमने तो कहा है कि जिस वक्त हमारी सरकार आएगी हमारा मैनिफेस्टो तो जग जाहिर है, जो हम कहते हैं वो करते हैं, ये नहीं कहते अलबत्ता ये अपने मैनिफेस्टो का जिक्र नहीं करते।
तो मानते सरकार प्रयास की, आपकी सरकार ने प्रयास किया, कम नहीं कर पाई।
हमने तो कहा है कि हमारी सरकार आएगी, अखिलेश जी ने कहा है तीन सौ यूनिट फ्री बिजली कर दिया जाएगा, बिजली भी एक महंगाई में आती है।
मुफ्त की राजनीति नहीं चाहिए देश को, मुफ्त की राजनीति नहीं चाहिए,
हम ही ने कहा किसानों की आय दुगनी की जाएगी। आज की डेट में यह खाद का प्रबंध, अरे गौरव जी ये खाद का प्रबंध नहीं करा पा रहे हैं, किसानों को नहीं दे पा रहे हैं, तो ये, ये सस्ती सब्जी कहां से कर पाएंगे, किसानों को दे पाएंगे?
मुफ्त की राजनीति नहीं चाहिए। चलिए ठीक है, चलिए फाइनल फाइनल लेते हैं, फाइनल लेते हैं, फाइनल कमिटमेंट लेते हैं। बताइए डीसी जी,
जैसा कि हमारे मित्र ने कहा, अभी इन्होंने महंगाई का मुद्दा छेड़ा। अरे सैफई महोत्सव से फुर्सत होगा तब ना, जनता जनार्दन ने इनको तो 2017 में इसका जवाब दिया,
देखिए ये बार बार इनके पास एक मुद्दा रह
एक
2014 में।
गया है सैफई
मिनट मिनट,
और आप जैसी सृष्टि वैसी दृष्टि।
महोत्सव का।
एसी के कमरों में बंद करके ट्वीट कर ले, ट्वीट कर देने से जो है
महंगाई पे बोलिए, महंगाई पे बोलिए, महंगाई, महंगाई स्टेटमेंट
मैं,
नहीं होना चाहिए।
दीजिए।
मैं सैफई महोत्सव,
हमारी वैक्सीन को कोरोना जैसी महामारी में जहां जहां जनता, एक एक जनता अपना प्रयत्नशील थी, वहां एसी के बंद कमरों से ट्वीट कर देने से समस्या का समाधान नहीं।
इंटरप्ट करिए, इंटरप्ट करता हूं मिशन भाई आपको।
देखिए, या तो समस्या का समाधान ढूंढे या हर समाधान में, मेरी बात सुन लीजिए नितिन जी, समस्या में या तो समाधान ढूंढे या हर समाधान में समस्या ढूंढे।
महंगाई पर
इनकी तो वही बात है, जैसी सृष्टि वैसी दृष्टि।
हम,
एसी के बंद कमरों से महंगाई नहीं कम होती।
चलिए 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 चलिए, हो गया, हो गया, हो गया, चलिए
और जो आपको बता दूं, महंगाई का एक जो तकनीकी पहलू है उस पर मैं बात करना चाहता
हम ये हमारे, हमारे, हम, हमारे बड़े
चलिए दीक्षित जी
हूं।
भाई,
आपका हो गया।
मैंने कहा, मैंने मे, मेरे बड़े भाई जो बात बात
हमारे बड़े भाई बार बार, आ, पहले मेरी बात
चलिए,
कहते हैं कि इन्होंने प्रयास किया,
सुनिए, हमारे बड़े भाई बार बार
अरे
इनके पास सीमित
सैफई महोत्सव की
समय कम है,
संसाधन थे, आपके
बात कर रहे हैं,
समय कम है भाई।
सीमित संसाधन
बस यही बात है।
अरे दीक्षित जी,
सब सफाई में ही हो जाते हैं।
ये
दीक्षित जी समय कम है,
महंगाई और आप वो बात करते हैं डीजल पेट्रोल की दाम सड़क पे आ
कहने ही कहाँ देते हैं, जनता समझ
दीक्षित जी समय कम है, हो
जाते हैं,
रही है,
गया, हो गया।
गाड़ियों की जगह आप ई रिक्शा के नंबर, सच्चाई
सच्चाई चिल्लाने से नहीं छुप जाएगी,
सुनिए दीक्षित जी समय कम है।
देखिए, व्यर्थ का अनर्गल प्रलापन नहीं, तथ्यों की बात किया जाए।
कोई मतलब।
मिशन भाई आप जवाब दीजिए, मिशन समय कम है, जवाब दीजिए तीस सेकंड में।
देखिए, बार बार ये सैफई महोत्सव की बात कर रहे हैं कि हम महोत्सव मनाते हैं। अरे हम महोत्सव मनाते हैं, महोत्सव मना के एंजॉय करते हैं, लाशों पर नहीं डांस करते।
धन्यवाद, धन्यवाद,
लाशों पे डालने, उसी वैक्सीन,
कोरोना में जो आप
धन्यवाद दूंगा
उसी वैक्सीन पे
डांस कर रहे थे ना, कोरोना में जो
मैं, धन्यवाद दूंगा मुझे बनने दीजिए।
आपके पिताजी लगाते हैं, वैक्सीन, वैक्सीन पे एक सौ, आप विदेशी वैक्सीन कहते
चुनाव, चुनाव का महोत्सव करा रहे थे आप, कोरोना में कितने मारे गए आपके पास रिकॉर्ड है?
चलिए चलिए
हैं, आप एक सौ, आज
कोरोना के अंदर कोई
इंटरप्ट करता हूं आप लोगों को
विश्व ने, जिसको विश्व
मतलब नहीं है,
दोस्तों।
ने, जिसको
तो
कोई
डब्ल्यू एच ओ ने
फिलहाल
मतलब नहीं है।
मारा, हमारा शक्तिशाली
हमने
देशबंधु जी, आपकी
प्रधानमंत्री जो है
आप दोनों का बहुत बहुत
खिसियाहट,
साबित कर दिया कि
शुक्रिया।
आपकी
जो
121 करोड़ लोगों ने
खिसियाहट ये बता रही
मुख्य मुद्दा था वो
वैक्सीन कर दिया बिना
है कि आपके
सैफई महोत्सव चला गया,
भाव के के साबित कर
पैरों से जमीन खिसक गई है,
महंगाई का मुद्दा था।
दिया।
आपके
आप जिसको मना
बहुत बहुत धन्यवाद आप
पैरों से जमीन
करते हैं, अखिलेश भैया भी
लोगों का।
कुछ नहीं।
आपने लगवाई कि नहीं लगवाई?
हाँ, अब ये बता
दीक्षित जी,
मोदी साहब पहले वैक्सीन लगवाई जिसको आप लोग
रहे हैं, बस बस, हाँ हाँ,
दीक्षित जी, दीक्षित
विदेशी कहते हैं।
बिल्कुल सही है।
जी आपको रोकना चाहूंगा।
तमाम तकनीकी पहलू होते हैं, महंगाई भी उसमें एक पहलू है और उसको समाधान करने के लिए हम निरंतर प्रयास
मुद्दा दीक्षित जी,
गौरव जी, जनता देख रही है
कर रहे हैं।
दीक्षित जी, मैं मिशन भाई चलिए बस बंद करिए।
कि बोलने नहीं दे रहे हैं, ये हमेशा से आवाज दबाते आए हैं।
आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल मुद्दा तो महंगाई का था, पर मुद्दा महंगाई का नहीं जाके सैफई महोत्सव चला जाता है, कभी ओडीओपी चला जाता है, कभी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पर चला जाता है, कभी कोरोना पर चला जाता है, पर मुद्दा जस का तस है। सामाजिक सम्मेलन होते हैं, रैलियां होती है, परिवर्तन यात्राएं होती हैं, पर जनता के मुद्दों की परिवर्तन कब होगा, उससे जुड़ी यात्राएं कब होगी, आम जनता को निजात कब मिलेगी, ये तो फिलहाल आने वाला वक्त बताएगा। पर एक बात बिल्कुल साफ है, जब तक जनता के मुद्दों की बात नहीं होगी तब तक जनता को निजात इन समस्याओं से नहीं मिल सकेगी। विपक्ष रैली करता है, सत्ता पक्ष रैली करता है, सम्मेलन हो रहे हैं, व्यवस्थाएं हो रही हैं, अपना अपना शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है, पर जनता के लिए अब तक ना कोई बोल पा रहा है कि भाई वही लुभावने वादे हैं, वही व्यवस्थाएं हैं और वही स्थिति है। महंगाई पर लगाम लगाने की नीतियां ना पिछली सरकार में थी और ना इस सरकार में अब तक अगर बनाई है तो उनका अनुपालन क्यों नहीं हो पा रहा है, ये आज भी यक्ष प्रश्न है। आने वाली डिबेट में, आने वाली चर्चा में फिर किसी मुद्दे, नए मुद्दे के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाजत, नमस्कार।